एक ऐसा मंदिर जिसकी कमाई का कोई तोड़ नहीं। मंदिर ने खोला खजाना, दुनिया भर के देश हैरान। संपत्ति इतनी कि आंखें खुली की खुली रह जाएं। एक ऐसे मंदिर की कहानी जिसकी दुनिया भर में चर्चा हो रही है, क्योंकि जिन बड़ी से बड़ी कंपनियों ने अपनी मार्केट कैपिटल इतनी मेहनत करने के बाद बनाई, लेकिन एक मंदिर ऐसा भी है जिसमें आस्था की वजह से उसके भक्तों ने भगवान को मालामाल बना दिया। आप अंदाजा लगाइए कि इस मंदिर में चढ़ाए गए बाल भी लाखों रुपए में बिक जाते हैं। आप अंदाजा लगाइए कि नेस्ले की भारतीय इकाई की मार्केट कैपिटल 1.96 लाख करोड़ रुपए है। ONGC की मार्केट कैपिटल 1,85,000 करोड़ रुपए है। NTPC की मार्केट कैपिटल 1,67,000 करोड़ रुपए है। महिंद्रा एंड महिंद्रा की मार्केट कैपिटल 1.53 लाख करोड़ रुपए है। लेकिन भारत में एक मंदिर ऐसा भी है जिसकी संपत्ति इन सभी वर्ल्ड वाइड कंपनियों से बहुत ज्यादा है। ऐसा क्या है इस मंदिर में जिस पर लोगों की इतनी श्रद्धा है और इन्होंने इस मंदिर को इतना अमीर बना दिया? क्या आप जानना नहीं चाहेंगे कि ऐसा क्या है इस मंदिर में जो लोग यहां पर खिंचे चले आते हैं और अपनी जमीन जायदाद भी यहां पर दान कर देते हैं? इस अद्भुत मंदिर की जानकारी हम आपको देंगे और उसकी संपत्ति के बारे में भी बताएंगे। आप बने रहिए हमारे चैनल Lo Kallo Baat के साथ और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आप जो फैक्ट्स जानेंगे वो आपके होश उड़ा देंगे। तो दोस्तों, वो मंदिर है दक्षिण भारत में आंध्र प्रदेश के तिरुमला में स्थित तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, जिसे तिरुपति बालाजी भी कहा जाता है। यही वो मंदिर है जिसने बड़े से बड़े व्यापारी को हैरान कर दिया है, बड़ी से बड़ी कंपनियों को अचरज में डाल दिया है। दोस्तों, पहली बार इस मंदिर की संपत्ति का खुलासा यहाँ के पुजारियों ने किया है, जिससे पूरी दुनिया हैरान है। tirupati balaji का ट्रस्ट तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम यानी कि TTD ने 5 दिसंबर को एक श्वेत पत्र जारी किया है। श्वेत पत्र एक ऑफिशियली रिटन डॉक्यूमेंट होता है जिसमें मंदिर या संस्था से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारियों को इंक्लूड किया जाता है और TTD tirupati Venkateshwara यानी तिरुपति बालाजी मंदिर का प्रबंधन करता है और उसके पास इस मंदिर की सभी आर्थिक गतिविधियों की जानकारी रहती है। तो इस श्वेत पत्र में TTD ने इस मंदिर की कुल संपत्ति के बारे में जानकारी दी है।
टीटीडी के मुताबिक मंदिर की कुल संपत्ति में लगभग 10.03 टन सोना है, जिसकी कीमत है करीबन 53,000 करोड़ रुपए और यहाँ पर 15,938 करोड़ रुपए नगद है, जो कि सेंट्रलाइज्ड बैंकों में जमा है और पूरे देश में मंदिर के नाम पर 960 प्रॉपर्टी है। तो इस गोल्ड, नगद राशि और संपत्ति को मिलाकर tirupati balaji मंदिर की कुल संपत्ति 2.5 लाख करोड़ रुपए बताई गई है। इतनी संपत्ति सुनने के बाद पूरी दुनिया हैरान है और देश सहित विदेश में भी हर तरफ इस मंदिर की संपत्ति की चर्चा है। इस मंदिर की जो संपत्ति है वो तो सेंट्रलाइज्ड बैंकों में जमा है, लेकिन जो यहाँ की मूर्तियों और मंदिर में सोने, हीरे, मोती, जवाहरात जड़े हैं, उनकी कीमत अलग से है। और इस मंदिर की समृद्धि दिन दूनी रात चौगुनी रफ्तार से बढ़ रही है। लोग यहाँ पर पूरी आस्था के साथ आते हैं और यहाँ पर सोना, चांदी, कीमती पत्थरों का चढ़ावा चढ़ाते हैं। आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में स्थित इस मंदिर में हर साल लाखों श्रद्धालुओं का आना होता है। लेकिन इस मंदिर में ऐसा क्या है जो यहाँ पर आकर लोग इस मंदिर में अपनी भक्ति और आस्था को रोक नहीं पाते और लाखों रुपए का चढ़ावा यहाँ पर चढ़ाते हैं? हम आपको बताएंगे। ये मंदिर tirupati balaji के नाम से पूरे विश्व में विख्यात है। बताया जाता है कि यहाँ पर भगवान विष्णु ने अपने वेंकटेश्वर स्वामी के अवतार में तिरुमला के पास पुष्करणी नामक तालाब के पास निवास किया था। मान्यता है कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी आज भी यहाँ पर सजीव रूप में विराजमान है और यहाँ पर लगी भगवान वेंकटेश की अद्भुत मूर्ति की भी बहुत ज्यादा चर्चा होती है, क्योंकि कहा जाता है कि जब भी इस मूर्ति की आरती की जाती है तो वो आश्चर्य रूप से मुस्कुराने लगती है, जिसके कई वीडियोस भी वायरल हैं। दोस्तों, ऐसी मूर्ति दुनिया में कोई और नहीं है। भगवान विष्णु की इसी मूर्ति में मां लक्ष्मी की मूर्ति भी समाहित है। ये मूर्ति कहां से आई और किसने ये अनोखी और अद्भुत मूर्ति बनाई, ये बात कोई भी नहीं जानता। कहते हैं कि ये मूर्ति समुद्र से प्राप्त हुई होगी, क्योंकि बताते हैं कि इस मूर्ति में कान लगाकर सुनने पर समुद्र की लहरों की आवाज सुनाई देती है। दोस्तों, ये मंदिर किसने बनवाया इसके बारे में भी कोई पुख्ता प्रमाण मौजूद नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि जब जब यहाँ पर राजाओं ने इस मंदिर का वैभव बढ़ाया तो उनके राज्य में भी धन धान्य भर गया। तभी से ये मंदिर इस बात के लिए प्रसिद्ध हो गया है कि स्वामी वेंकटेश्वर धन के देवता हैं और यहाँ पर लोग अपनी आस्था और सामर्थ्य के मुताबिक धन और संपत्ति चढ़ाने लगे।
क्योंकि जो भी यहाँ पर चढ़ावा चढ़ाता है उसके धन धान्य में चौगुनी बढ़ोतरी हो जाती है। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि इस मूर्ति में मां लक्ष्मी भी समाहित है, तो इस मूर्ति का श्रृंगार भी इसी बात को ध्यान में रखकर किया जाता है और इस मूर्ति को स्त्री और पुरुष दोनों के वस्त्र पहनाए जाते हैं। मूर्ति को नीचे धोती पहनाई जाती है और ऊपर साड़ी पहनाई जाती है। इस मूर्ति में लगे बालों की भी एक खासियत है। कहते हैं कि इस मूर्ति में जो बाल लगे हैं वो बिल्कुल असली हैं और कभी उलझते नहीं हैं और हमेशा मुलायम यानी स्मूथ रहते हैं और उन्हें छूने पर इनके सजीव होने का एहसास भी होता है। यह मूर्ति अपने चमत्कारों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है और इसलिए इस मूर्ति को सजीव माना जाता है। जब मूर्ति को गर्भगृह के बाहर से देखते हैं तो मूर्ति दाईं ओर रखी हुई नजर आती है और जब मूर्ति को गर्भगृह के अंदर जाकर देखते हैं तो मूर्ति बिल्कुल बीचों बीच स्थापित है। मंदिर में एक और चीज है जो दुनिया को चौंकाती है, वो है यहाँ पर रखा हुआ दिया, जो हमेशा जलता रहता है और कहा जाता है कि इस दिए में कोई तेल भी नहीं डालता। यह दिया कब और किसने जलाया ये भी कोई नहीं जानता। ये इस मंदिर के चमत्कार है जिसकी वजह से लोग यहाँ पर आस्था रखते हैं और इस मंदिर की ओर खिंचे चले जाते हैं। इस मंदिर से जुड़ी एक मान्यता और भी है जिसकी वजह से यहाँ पर इतना चढ़ावा चढ़ाया जाता है। कहते हैं जब माता लक्ष्मी भगवान विष्णु से रुष्ट होकर चली गई थी तब भगवान विष्णु ने उन्हें खूब ढूंढा और ढूंढते ढूंढते उन्होंने धरती पर श्रीनिवास के रूप में जन्म लिया था और मां लक्ष्मी पद्मावती के रूप में जन्मी थी। और फिर भगवान कुबेर से उन्होंने अपने विवाह के लिए उधार में धन लिया था और वचन दिया था कि वे इस धन को कर्ज के रूप में ले रहे हैं और इस धन को कलयुग के अंत तक ब्याज सहित चुकाएंगे। इस वचन को सुनकर कुबेर बहुत आश्चर्य में पड़ गए और वे कहने लगे कि नहीं प्रभु, आप ऐसा करेंगे तो मेरा सारा वैभव नष्ट हो जाएगा। और उन्होंने कहा कि क्या मुझसे कोई अपराध हुआ है, तो वे उस अपराध के लिए उन्हें क्षमा कर दें। तो श्रीनिवास के रूप में भगवान विष्णु ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। वे जानना चाहते हैं कि ये एक मानव के रूप में कर्ज का बोझ क्या होता है और कितनी तकलीफ झेलनी पड़ती है। तो कुबेर ने कहा कि यदि ऐसा है तो प्रभु आप इस ऋण को चुकाएंगे कैसे? तो भगवान विष्णु के रूप में श्रीनिवास ने कहा कि ये ऋण मैं नहीं, मेरे भक्त चुकाएंगे, लेकिन मैं उनसे भी कोई उपकार नहीं लूंगा। मैं अपनी कृपा से उन्हें धनवान बनाऊंगा। कलयुग में पृथ्वी पर मेरी पूजा धन, ऐश्वर्य और वैभव से परिपूर्ण देवता के रूप में होगी।
मेरे भक्त मुझसे धन, वैभव और ऐश्वर्य की मांग करने आएंगे। मेरी कृपा से उन्हें ये प्राप्त होगा। बदले में भक्तों से मैं दान प्राप्त करूंगा जो चढ़ावे के रूप में होगा, और इस तरह मैं आपका ऋण चुकाता रहूंगा। और बस तभी से इस मंदिर में श्रद्धालु अपना धन चढ़ाते हैं और इस आस्था के साथ कि वे भगवान विष्णु का कर्ज उतार रहे हैं और यहाँ पर दिल खोल कर दान करते हैं। दुनिया के अमीरों में से एक अंबानी तो यहाँ पर हर साल आते हैं और दिल खोल कर दान करते हैं, और आज उनकी संपत्ति इस मंदिर की संपत्ति से भी ज्यादा है। तो आप इस मंदिर के बारे में क्या सोचते हैं, हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। जय tirupati balaji की।